Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, ये data structure का चैप्टर 11 है। इसके पहले के वीडियो में आपने इंसर्ट ऑपरेशन, डिलीट ऑपरेशन और ट्रैवर्स ऑपरेशन को परफॉर्म करना सीखा। इस वीडियो में आप अपडेट ऑपरेशन और सर्च ऑपरेशन पे काम करना सीखोगे। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो और भी कई सारी लैंग्वेजेस की प्लेलिस्ट दिख जाएंगे, जहां से आप और भी लैंग्वेज को पढ़ सकते हो। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। जिस फोल्डर में सारे फाइल्स को रखा जा रहा है प्रोग्राम के रूप में, उसके अंदर एक और फाइल क्रिएट कर लीजिए। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आपको मिलेगा, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो इनमें से सभी प्रोग्राम्स को जो हमने इससे पहले बनाया उनको आप डाउनलोड कर पाओगे। तो मैं इसी फोल्डर के अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट कर देता हूँ। यहाँ डिफाइन कर देता हूँ chapter five array underscore update dot C P P. Basic structure को डिफाइन कर दीजिए। मेन फंक्शन के अंदर मैंने एक array बनाया जिसमें पहले से चार डेटा रखा गया। तो अपडेट का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर इंडेक्स के डेटा को रिमूव करके उसमें डेटा को रखना। जैसे इसका इंडेक्स क्या है वन, क्योंकि ये ज़ीरो है तो अगला वन होगा। अब अगर इसे मैं रिमूव करके यहाँ पे कोई और डेटा रख दूँ तो मैं कहूँगा कि मैंने वन इंडेक्स पे डेटा को अपडेट किया। तो ऐसा करना आसान है, बस हम उस इंडेक्स नंबर को एक्सेस करेंगे और जो अपडेट करना है वो अपडेट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, x के वन इंडेक्स नंबर पे 15 था वो रिमूव हो जाएगा और 40 आ जाएगा। तो ये बेसिक अपडेट ऑपरेशन हो गया। यूजर से इनपुट लेकर कैसे अपडेट करेंगे सो देखिए। पहले तो यूजर के सामने इसे प्रेजेंट कर देंगे ट्रैवर्स ऑपरेशन की सहायता से। तो प्रेजेंट करने के लिए लूप चलाएंगे, आई का वैल्यू जीरो, array में जितना एलिमेंट होगा वो यहाँ डिफाइन करेंगे ताकि ये लूप जीरो से लेकर तब तक चले जब तक आई का वैल्यू फोर से छोटा हो। इंक्रीमेंट ऑपरेटर को पास कर दीजिए, सी आउट का इस्तेमाल करेंगे और एक्स आई को प्रिंट करने का कोशिश करेंगे। बैक स्लैश एन यहाँ ऐसे दे दीजिए। अगर आप रन करोगे तो देखिए array का सारा डेटा प्रिंट हुआ। इसके पहले इंडेक्स नंबर को प्रेजेंट करना है। स्ट्रिंग के शब्दों में आप यहाँ पे ऐसे राइट कर दो एक्स स्क्वायर ब्रैकेट, फिर यहाँ पे इंसर्शन ऑपरेटर का इस्तेमाल कीजिए। लेकिन अगर हम ऐसा करेंगे तो देखिए कुछ ऐसे प्रिंट होगा। यहाँ पे बीच में इंडेक्स नंबर हमें चाहिए, तो बीच में इंडेक्स नंबर प्राप्त करने के लिए आई के वैल्यू को प्रिंट करेंगे, क्योंकि आई के वैल्यू में ही फर्स्ट टाइम जीरो होगा, फिर वन होगा, फिर टू होगा और फिर थ्री होगा। तो स्ट्रिंग के बीच में वेरिएबल जब भी इस्तेमाल करना होगा तो देखिए यहाँ पे हम इंसर्शन ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे और स्ट्रिंग को अलग कर देंगे। तो जो बाएं से आना चाहिए उसे अलग कर देंगे, दाहिने से जो आना चाहिए उसे अलग कर देंगे और बीच में आई के वैल्यू को प्रिंट करेंगे। यहाँ इक्वल के सिंबल को ऐसे डिफाइन कर दीजिए। रन करने पे पता चला कि जीरो पे ट्वेल्व है, वन पे फिफ्टीन, टू पे सिक्सटीन। अब यूजर से इंडेक्स नंबर प्राप्त करेंगे कि आपको कौन से इंडेक्स नंबर का डेटा अपडेट करना है।
तो जब ये लूप चल जाए तो यूज़र को आप मैसेज दो एंटर array index. अब यूज़र जो इनपुट करेगा उसे हम किसी वेरिएबल में रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ इनपुट के नाम से और सी इन में ऐसे डिफाइन कर दूंगा इनपुट। तो प्रिंट होने के बाद जो भी user input करेगा वो इनपुट वाले वेरिएबल में जाएगा। फिर इसके बाद यूज़र को मैसेज देंगे एंटर योर डेटा, मतलब डेटा इनपुट कीजिए कि कौन सा डेटा आपको इस index नंबर पे अपडेट करना जो आपने यहाँ दिया। अब यूज़र डेटा इनपुट करेगा तो उस डेटा को हम किसी वेरिएबल में रखेंगे। तो देखिए मैंने डेटा को रिसीव करके डेटा वेरिएबल में रखा, इसे भी हमें डिक्लेयर करना होगा यहाँ पे। तो यूज़र का इनपुट इसमें गया और यूज़र जो डेटा अपडेट करना चाहता वो इसमें गया। अभी हमने अपडेट नहीं किया, अभी तो सिर्फ हमने index नंबर को प्राप्त किया यूज़र से और जो अपडेट करना है उसे हमने प्राप्त किया। अब हम अपडेट करने की कोडिंग करेंगे। तो कौन से इंडेक्सिंग नंबर पे अपडेट करना है यूज़र को, जो index नंबर हमने इनपुट में रखा उस index नंबर पे, तो x का वही index नंबर हम एक्सेस कर लेंगे। जो अपडेट करना है वो डेटा वेरिएबल में आप इसे यहाँ पे ऐसे डिफाइन कर दो। तो ऐसा करने से जो index नंबर user चूज़ करेगा उसी इंडेक्स पे नया डेटा अपडेट हो जाएगा। ज़रा प्रिंट करके देखिए, इस तरह का सेम लूप फिर से चलेगा आपका। मैंने इस तरह से कॉपी करके पेस्ट कर दिया। देखिए वन इंडेक्स पे 15 है, पूछा गया कि आप index नंबर इनपुट करो, मैंने वन प्रेस किया। फिर पूछा गया कि वन इंडेक्स वाले पे आप क्या डेटा रखना चाहते हो, मैं डिफाइन कर देता हूँ 400, एंटर प्रेस कीजिए। देखिए वन इंडेक्स पे पहले 15 था, लेकिन अब वन इंडेक्स पे कितना हो गया 400। तो ऐसे हम अपडेट ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं। अब जरा search operation परफॉर्म करने के लिए नया फाइल क्रिएट कर लीजिए। यहाँ डिफाइन कर दीजिए chapter six hyphen array underscore search dot C P P. इसके अंदर बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन कीजिए और एक array को सेट कर दीजिए। search ऑपरेशन का मतलब है डेटा को फाइंड करना array के अंदर। जैसे इस array के अंदर 12, 15, 16, 18 ये चार डेटा है। यूजर से इनपुट लेंगे, जैसे यूजर ने इनपुट दिया 20, तो इसी 20 को इसके अंदर फाइंड करेंगे। अगर मौजूद होगा तो मैसेज देंगे डेटा फाउंड, मौजूद नहीं होगा तो मैसेज देंगे डेटा नॉट फाउंड। जरा सी आउट का इस्तेमाल कीजिए और यहाँ पे ऐसे मैसेज दीजिए enter a data to find या टू search. फाइंड या search एक ही चीज़ है, आप इस तरह से राइट कर दो। अब यूजर जो नंबर इनपुट करेगा उसे हम किसी वेरिएबल में रखेंगे। तो डेटा नाम का एक वेरिएबल होगा हमारे पास, जिसके अंदर यूजर जो नंबर इनपुट करेगा उसे रखेंगे। तो मैंने डेटा वेरिएबल को इस तरह से डिक्लेयर किया। अब इसी डेटा वेरिएबल को फाइंड करना है आपको इसके अंदर, यानी कि search करना है। search करने के लिए हमें पहले एक एक वैल्यू को इसके अंदर से निकालना होगा और एग्जामिन करना होगा कि जो पहला वैल्यू आया क्या वो डेटा के बराबर है, ऐसे कोडिंग करना होगा। तो यहाँ भी लूप चलेगा क्योंकि हमें ये चारों डेटा अलग अलग निकालना है, 12 अलग, 15 अलग, 16 अलग और 18 अलग। तो लूप चलाने के लिए मैंने आई वेरिएबल को डिक्लेयर किया, आई का वैल्यू डिफाइन कर दीजिए जीरो। array में जितना एलिमेंट होगा तब तक लूप चलेगा। array में फोर एलिमेंट है, इसीलिए यहाँ डिफाइन कर देंगे फोर। आप आई में इंक्रीमेंट ऑपरेटर को पास कर दो। अब अगर आप यहाँ पे एक्स आई पास करोगे तो क्या होगा, फर्स्ट टाइम एक्स जीरो यानी कि ये डेटा एक्सेस होगा, सेकेंड टाइम एक्स वन यानी कि ये डेटा एक्सेस होगा। अब इसे ही आप मैच करके देखो डेटा के साथ कि क्या ये डेटा से मैच हुआ। अगर डेटा से मैच हो गया तो यूजर को मैसेज दे देंगे डेटा फाउंड। इसको सेमीकोलन से सेपरेट कीजिए। अगर मैच नहीं हुआ तो एल्स की सहायता से यूजर को मैसेज दे देंगे डेटा नॉट फाउंड। तो ज़रा नोटिस कीजिए हम लूप के अंदर, इसका मतलब यहाँ जो मैसेज आया वो मल्टीपल टाइम्स प्रिंट होगा। पहले आप रन करो, मैंने टाइप कर दिया ट्वेंटी। नोटिस कीजिए data not found, data not found, data not found, यानी चार बार मैसेज आया, क्योंकि ये लूप चार बार चलता है। आपका मैसेज एक ही बार आना चाहिए। ऐसा कैसे होगा ज़रा समझिए। एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, जैसे मैंने मैच्ड के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट किया और इसका डेटा टाइप है बुलियन। तो बुलियन डेटा टाइप का मतलब हो गया कि या तो आप इसमें ट्रू रख सकते हो, नहीं तो आप इसमें फॉल्स रख सकते हो। ओके, तो देखिए मैंने मैच्ड के नाम से एक बुलियन वेरिएबल डिक्लेयर किया। अब इसी मैच्ड में ट्रू और फॉल्स को अपडेट करेंगे। अगर डेटा आपका मैच कर जाएगा तो उस केस में मैच्ड वाले वेरिएबल को एक्सेस करेंगे और इसमें अपडेट कर देंगे ट्रू। लेकिन अगर मैच नहीं करेगा तो उस केस में मैच्ड वाले वेरिएबल को एक्सेस करेंगे और इसमें अपडेट कर देंगे फॉल्स। लेकिन ध्यान दीजिए मैच जब हो जाएगा तो लूप को आगे चलने से रोकेंगे। तो जब भी लूप को आगे चलने से रोकना होगा तो ब्रेक कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे। तो जनरली हमारा काम क्या है, क्या इसके अंदर डेटा है? अगर डेटा होगा तो मैच्ड में तो ट्रू जाएगा, लेकिन जब डेटा फाउंड हो गया तो फिर ये लूप नहीं चलने देंगे, इसीलिए हम ब्रेक कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे। अब आप लूप से बाहर निकलो यहाँ पे और चेक कर लीजिए कि क्या मैच्ड में ट्रू है। ऐसे चेक कर लीजिए, अगर मैच्ड में ट्रू होगा तो यूजर को मैसेज दे दीजिए डेटा फाउंड, ऐसे राइट कर देंगे, बैक स्लैश एन भी दे दीजिए इस तरह से। इसका एल्स क्या होगा, डेटा नॉट फाउंड। तो एल्स के अंदर भी सी आउट का इस्तेमाल कीजिए और ऐसे मैसेज दे दीजिए डेटा नॉट फाउंड का। तो ये सर्च का बेसिक ऑपरेशन है, और भी तरीके से सर्च की जाती है जो आप आगे पढ़ोगे। टेस्ट कीजिए, मैंने यहाँ पे राइट कर दिया फिफ्टी, देखिए एक ही बार मैसेज आया डेटा नॉट फाउंड। फिर वापस रन कीजिए, मैं टाइप कर देता हूँ ट्वेल्व, देखिए मैसेज आ गया डेटा फाउंड। तो इस प्रोग्राम को भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हो। WAP Institute की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कीजिए ताकि ऑनलाइन software engineering classes के बारे में सारी जानकारी आपको मिल सके। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए और WAP Institute डॉट कॉम पर विजिट करने के लिए आपका धन्यवाद।